हेलो गाइस वेल्कम टू स्टडी टूनॉज स्टडी टूनॉज में हम कवर करते हैं करन्ट फेयर पॉर एच्प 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 एलाइज सर्विसेज एससी बैंक्स वियो क्लरक अर्वियाई एंड बिरेश टेट पीचेस एक्जाम के लिए आज किस वीडियो में हम हिमाचल पुदेश अलाइज सर्विसेज दोजा सत्रा के प्लिम्स पेपर के पार्ट टू को करेंगे जो वीवर इस चैनल पर नए आए हैं वे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को हिट कर लें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो मिलती रहें और आप अपनी प्रेपरेशन में लाब उठाते रहें तो चलिए सुरू करते हैं निमलिक्त युगमों में से कौन सा सुमेलित नहीं हैं तो इसका राइट कुरक्टली मैच्ट करने हैं लेकिन इसका राइट अंसर है ए लखनवू निमलिक्त में से किस वैसराय के सासनकाल में इलबर्ट बिल बिवाद हुआ था तो इसका राइट अंसर है लॉड रिपन निमलिक्त में से किस राष्टवादी नेता ने पावर्टी एंड अनब्रिश्टिश रूल इन इंडिया नामक पुस्तक लिखी तो इसका राइट अंसर है दादा भाई नैरो जी सत्य सोधक समाज के फाउंडर कौन है इसका राइट अंसर है जियोतिरा फोले गदर अंदोलन के नेता थे तो इसका राइट अंसर है लाला हर्द्याल निमलिक्त अंदोलों में से सरप्रत्म कौन सा अंदोलन घटित हुआ तो इसका राइट अंसर है सोधेशी एंड बाइकोट मॉवमेंट निमलिक्ट में से कौन सी घटना सब ने अवग्या अंदोलन के आरहम को चिनित करते हैं तो इसका राइट एंसर है डांडी मारच भारती राष्टी कांगरेस के पहले अधिवेशन का महासचीव कौन था तो इसका राइट एंसर है एयो ह्यूम भारती परिश्द अधिवेशन को किस अन्य नाम से संबोधित किया जाता है तो इसका राइट एंसर है मौरले मिन्टो रिफॉर्म्स जलिया वाला वाग हत्यकांड किस वर्स हुआ तो इसका राइट एंसर है उन्निस को भात्मा गांदी ने किस वर्स हमदाबाद में सावरमती आश्रम की स्थापना की इसका राइट एंसर है उन्निसो पंद्रा को उन्निसो तेटिस में गांदी जी ने जिस पत्रिका का आरम किया उसका नाम क्या था उसका नाम था हरी जन मात्मा गांदी ने भात में सरप्रतन कहां सब्तेगरा किया तो इसका राइट एंसर है चमपारन बिहार या किसका कतन है कि मेरा विस्वास है अगर केबल कारता और हिंसम में चैन करना हो तो मैं हिंसके चैन का चुनाब करूँगा इसका राइट अंसर है मात्मा गांधी मात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरू कौन थे? ये थे गोपाल क्रिशन गोखले जी मात्मा गांधी ने हिंद सुराज में निमलिक्त में से किसकी कड़ी अलोचना की थी? तो ये कि थी? parliamentary form of government की मात्मा गांधी के अमसार पुझी और श्रम के बीज किस प्रकार का संबंध है इसका राइट अंसर है इंटरडिपेंडेंस मात्मा गांधी के जीवन पर किसका सबसे सरवादिक प्रभापड़ा है तो इस लियो टॉल्स्टाइक की राइटिंग्स का ज्यादा प्रभापड़ा है सत्यग्रा का सबसे इंपोर्टेंट अलिमेंट क्या है तो यह है नॉन वालेंस अंसर भारती राष्टी कांग्रेश ने कब हिंदू धर्म से अस्प्रिश्याता के उन्मोलन का प्रस्ताव अपनाया तो इसका राइट अंसर है उन्निस वबीस राज तरंगणी नामक इतियासिक गरंथ जो कस्मीर का इतियास है इसकी रचना किस ने की थी तो इसका राइट अंसर है कल्लन सिंदू घाटी सब्वेता की निमलिक्त में से कौन सस्थल भारत में है तो इसका राइट अंसर है अलमगिरपूर निमलिक्त में से कौन सा कथन बुद्ध के विशे में सही है? इसका राइट अंसर है उन्होंने जाप्ति की वरभाग की बिना संग में परवेश दिया चवर्क दर्शन को किस अन्य नाम से जाना जाता है? इसका राइट अंसर है लोकायत अंकोर वर्ट का प्रसिद मंदिर किस देश में स्थित है? इसका राइट अंसर है कमबोडिया गुप्त काल में किसने अमरकोस नामक गरंद की रचना की? इसका राइट अंसर है अमरस्तिम्हा हर्श्वसंद के सासनकाल में कौन चीन से भारता है? तो इसका राइट अंसर है हिउन सौंग मुगल एम्परर अकबर का मकबरा कहां स्थित है? तो इसका राइट अंसर है सिकंदरा किस सिक गुरू के अधिन आदिगरंथ अंतता संकालित किया गया था? इसका राइट अंसर है अर्जन तंजाओर के ब्रिहद वेश्वर मंदिर का निर्वान किस चोल सासक ने करवाया था? इसका राइट अंसर है राज राजा अवन विश्व में नियूंतम बर्षा किस मरुस्थल में दरज की गई है? इसका राइट अंसर है अटकामा भारत में सबसे कम ताबमान दरज किया जाता है तो इसका राइट अंसर है द्रास सेक्टर में अधिक्तम बर्षिक ताबमान किस थान पर दरज किया जाता है? तो इसका नाम है रियकूट तसक सामदने तर ओले किस कौन से बादलों में बनते हैं? इसका राइट अंसर है कपासी वर्षा बादल किलमोने बस क्लाउड्स निमिक्स में से कौन से स्तन पाई नहीं है? इसका राइट अंसर है डॉल्फिन्स एंड फिहेल्स सरवादिक माद्विपियस सेल्फ का विस्तार किस महसागर में है? इसका राइट अंसर है आर्क्टिक ओशन सबसे ज़्यादा सेलनीटी किस जिल में पाई जाती है? तो इसका राइट अंसर है लेक वैन बिस्तम में सबसे उंचा जौर भाटा कहां आता है? तो इसका राइट अंसर है गल्फ ओफ फंडे फंडी की खाडी पापुआ की खाडी कहां स्थित है? तो इसका राइट अंसर है दक्षिन अटलांटिक महसागर निम्न में से कौन सामान सबसी नहीं है? तो इसका राइट अंसर है सी ड्रेगन अंतराष्ट्री ये सुनामी सूचना के इंदर कहां पिस्तित है? तो इसका राइट अंसर है होनोलूलू भारती तटी एक्षेत्र जो टुफान, चक्रवात और सुनामी के लिए उपलब्ध है इसका शत्तावन सो किलोमेटर राष्ट्री आपदा प्रबंधन प्राधिकर्ण के अधख्ष कौन है? तो इसका राइट अंसर है प्राइम निश्टर चक्रवात सब्द किस भासा से लिया गया है? तो इसका राइट अंसर है ग्रीक वर्ड है ये भारत में सरवाधिक बाढ़ आने की संभावना किस महीने में रहती है? तो इसका राइट अंसर है जून और सितंबर महीने के वीज में सुनामी आने की संभावना कब रहती है? एनी टाइम इन डे और नाइट कभी भी आसकती है ये सयुक्त राष्ट आपदा प्रबंदन दल आपदा से उत्पन समस्या को हल करने के लिए जिम्मेदार है? इसका राइट अंसर है अफरिक्का 35 भारती राज्जियों और किंदर सासित प्रदेशों में से कितने आपदा परभावित संभावित क्षेत्र है? तो इसका राइट अंसर है 25 भारत में प्राक्रितिक और प्रेरित खत्रों के कराण 1980 से 2010 के दौरान कितने मनिश्यों की मिरित्यू हुई है? इसका राइट अंसर है एक लाख तैतालिस हजार उनतालिस 11 मार्च 2012 के एक भुकंप और सुनामी से हजारों लोगों की जानहानी कहां हुई? तो इसका राइट अंसर है जापान मानव आंख द्रिश्य प्रकास की किस वेवलेंथ के प्रति अधिक समवेदन सील है? तो इसका राइट अंसर है पच पन सो हिंग स्ट्रोंग प्रकास का वेग अधिक्तम है एक प्रकास वर्क्स है तो इसका राइट अंसर है प्रकास द्वरान एक वर्स में चली गई धूरी दे इस्टैंस ट्राइबल बाइ लाइट इन वन येर वेक्यूम लेजर एक श्रोत है ये लाइट का स्रोत है एक कार का रियर व्यू मिरर क्यास कैसा होता है तो इसका राइट अंसर है कनवेक्स हवा का एक बुलबुला पानी में वहवार करता है इसका राइट अंसर है डाइवर्जेंट लेंस इंदरधुन दिखता है डिस्पर्शन अफ्शन लाइट के कारण कनवेक्स लेंस प्रयोग होता है लॉंग साइट इफेक्ट को दूर करने के लिए वस्तुए प्रकास में दिखाई देती है स्कैटरिंग के कारण काग्रिज पर फिंगर प्रिंट पर चाना जाता है इस पर फ्लोरेशिंट पाउडर के छिड़काव द्वारा और इसे निक्षन करके अल्ट्रा वालेट लाइट में डालके लाइटनिंग रॉड्स आर मेड़ आफ मैटल से बनाए जाते हैं ड्राइज सेल में कौन सा इलेक्टलाइट होता है इसका राइट अंसर है अमोनियम क्लोराइड पावर हाउस से अधिक वोल्ट ता एसी पर प्रेजशित किया जाता है क्योंकि इडिज मोर इकनोमिकल ड्यू तो लेस्पावर बेस्टेज लॉसिस कम होते हैं बेस्ट मेटियल फॉर पर्मनेंट मेगनेट इस राइट अंसर है अलनिको भारत में एसी मेंज की आवरिती है इसका राइट अंसर है पचास हर्ट्स मीडियम फ्रिक्वेंसी बैंड कितना स्टैंड करता है तो यह गता है तीन सो से तीन हजार किलो हट्स के बीच में अप्रॉक्सिमेट हाइट अफ ऑजोन लेयर कितनी है तो यह है साठ से सत्तर किलोमेटर के बीच में है दूर संचार के लिए प्रयोग होने वाली वेब्स कौन सी है तो यह है माइक्रो वेब्स एटम का साइज कितना होता है तो यह है एक एंग्स्ट्रॉंग के बरावर्ण केरियर त्रंग पर सिगनल अवरती अध्याप्रोपन का प्रक्रम माना जाता है तो इसका राइट अंसर है मॉडूलेशन विच अफ द फॉलॉविंग हैस मैक्सिमुम ताइम आफ रेवलूशन अराउंड दा सन तो इसका राइट अंसर है नेप्चून हमारी गलक्सी की शेप क्या है तो यह है स्पाइरल गलक्सी है ब्लैक होल नाम दिये जाता है क्योंकि इसकी ग्रेवटी बहुत ज्यादा है और यह लाइट को भी स्पेस से खीन सकता है इतनी ज्यादा ग्रेवटी है यहां इसका राइट अंसर है एक एंग्स्टॉम इसका राइट अंसर है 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 इसका राइट current-carrying coil is stored in the form of magnetic field. तारो का तिम्तिमाना है। इसका राइट अंसर है। दी, the fact that the refractive index of earth's atmosphere fluctuates। पारे का ताप मापी किस ताप तक भवने में परिकुत होता है। तो इसका राइट अंसर है। दोस्तो बारा डिग्री चेल्सियस तक। लोहे की सुई पानी की सता पर तैरती है। इसका करण क्या है। इसका करण है प्रिष्ठ तनाव, surface tension। 2011 की जन्गर्ना में हिमाचल प्रदेश की पूरुस सक्षता धर कितनी थी। तो ये थी 90% एक रुपे के नोट को छोड़कर बाकी भारती मुद्रा के नोटों पर किस्त के हस्तक्षर पाये जाते हैं। तो इसका राइट अंसर है RBI Governor, 2011 की जन्गर्ना के अंसार इन शहरों को जन्संख्या के बढ़ते क्रम में रखिए। इसका राइट अंसर है D, सबसे पहले हैदरावाद, उसके बाद बैंगलोर, उसके बाद दिल्ली और फिल्मोंबाई। यह हुआ है 1952 में, Match the education level with unemployment rate as per census तो इसका राइट अंसर है A, Next question है, भारत के निरियातों मैं सबसे अधिक विद्दी कब हुई। तो इसका राइट अंसर है 2016 से 17 के बीच में, 2017-18 की क्रमशव प्रथम तथा दुटिय तिमाहियों में भारत की GDP विद्धी तरेंग क्या थी। तो इसका राइट अंसर है B, 2017 का अर्थ सास्तर में नोबल पुर्षकार की से प्राप्त हुआ था तो इसका राइट अंसर है थैलर, 2014 के किस माह में मेकिन इंडिया अरंब हुआ था तो इसका राइट अंसर है सितंबर, ब्रिक्स किन देशों से बना है तो इसका राइट अंसर है ब्राजिल, रसिया, इंडिया, चाइना और साथ अपरिक्का, विश्व जनसंख्या दिवस प्रत्य वर्स की इस दिन मनाया जाता है तो इसका राइट अंसर है, 11 जुलाई, भारत में वन अंसंधान किस के अधिकारक्षेत्र में है तो इसका राइट अंसर है, कावेरी रिवर्ड डिस्प्यूट किस के बीच में है तो इसका राइट अंसर है, करनाटक और तमिल नाडू के बीच में उत्तरबदेश के किदारनाथ अभ्यान में किस प्रजाती के सनक्षन की प्रयोजना चलाई गई है तो इसका राइट अंसर है, स्वच्च बातावर्ण के लिए तीन आर क्या है तो इसका राइट अंसर है, किस उर्जा विकास एजनसी ने बच्चों को उर्जा सनक्षन के रूप में लाने के लिए एक महत्वा कारेकरम सुरू किया है, तो इसका राइट अंसर है, डेवलिप्मेंट एजनसी, सोर के अबस्रोशन के लिए सरवत्तम सामगरी है, इसका राइट अंसर है, ग्लास वोल, भारत में महिला परजनन क्षमता की लक्षित सिम्ना है, तो इसका राइट अंसर है, दो, डी इसकुल टू टू, इन में से कौन सी नदी के उद्गम्षरोत और सिंक का प्रतिनी जित्व करती है, तो इसका राइट अंसर है, गंगोत्री, गंगा सागर, क्योंकि गंगोत्री से गंगा निकलती है, और गंगा सागर में समाजाती है, प्रसिद्ध पुष्टक, दे एसेंट आफ मैन के लिखक कौन है, तो इसका राइट अंसर है, जे ब्राउन विस्की, तो ये था, HPLI Services 217 के प्रिलीम्स का चल पेपर, I hope you have learned a lot from this, Thank you very much.